उत्रा एक सम्मंध में स्नेहन, प्रणेयन, प्रीति, प्रगाड़ था, निश्य, अपनत्व, पैदा तो कर दो उसे कोई संकोश नहीं है, मेरे तो गिर्धर गोपाल, दूसरो न कोई, मेरे वही है एक अनन्य अनुराग, हमें अपने इस्ट के प्रिति रखना हो, इस्ट हम से दूर नहीं है, उसके करपास वंचित नहीं है, और इस्ट के अनुगत हैं, हम उसके आश्रे में हैं, उसके आश्रे में, उसके आश्रे में रहना सीखो, हम उनके आश्रेत हैं, उसके सहारे रहना स अवलम उसी का लीजिए अवलम माने सहरा और किसी का आलम बन मतलो और जब हम ऐसे इस विस्वास में रहते हैं जब हमारा भगवार आलम बन सिद्ध हो जाता है कि हम भगवान के आश्रित है बलकि भगत तो यहां तक कहता है चरन आश्रित हूं मैं तो आश्रे में भी मैं तो चरुनों के आश्रित हूँ उनकी करपा के आश्रित हूँ अगर हम उनके आश्रित रहना सीख लें ये विस्वास हो जाए कि भगवान मुझसे दूर नहीं है मेरा इस्ट और उसके अनुग्रह से मैं वंचित नहीं हूँ उसकी कुछ चीज़ न कभी नहीं हो सकती आप अगर हमें अरिष्ट की कल्पना हो रही है भै की कल्पना असुरक्षा की अभाव की अल्पता किसी प्रकार का कस्ट दुविधा तो कितनी दुर्बलता है हमारी भक्ति में यह हमारी भक्ति का दौर बल्ले पक्ष है कि जब भगवान हमारे हैं तो य ग्यान के कारण हम में पैदा हो गई इसे मेरा कभी कोई अनिस्ट नहीं कर सकता एक विस्वास आप में रहना ही चाहिए कि किसी भी कारण में मेरा अनिस्ट होगा ही नहीं एसी पात्रता का विकास को और जब ऐसा विचार करोगी तो भगवान का विधान अच्छा लगने लगेगा उनके विधान में नियूंता नहीं देखेगी तुरुटी नहीं देखेगी उनके विधान में आपको मांगल ले मोध कल्या और अपना उत्थान ही दिखाई देगा तो जो उनकी विधी विवस्था है नियंता की नियती गती विवस्था भोग भाग्य और प्रारब्ध जो कुछ भी आपको प्राप्त है उसमें सर्वथा आपके हित छुपे हुए है इसलिए एक दिन अपने मन को कह दो कि भगवान का विधान सर्वथा कल्यानकारी है निर्दोश है और उसमें मेरे सर्वथा हित छुपे हुए है मेरा अहित नहीं होना है देव आधीन के कई के बुद्धी देव बड़े हर्शित हैं आनन्दित हैं देव सत्ता विजई हो गई मान भी ये प्रयास विफल हो गई धरम धुरंदर दीर धरने नुगारे राय सिर धुरलीन उसास से मार शोय तुठा अब वो शान्थ होकर चुप होकर राम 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 कहते हैं और शान्थ हो गई ये आधी रात की बात है लेकिन ये भी कहा मंतराने किसके प्राण न चले जाए ये अपनी मूसे ही तो बताए प्रजा को और सुमंतर को कि मैंने वचन दी है तो रात भर कोई उपचार करके इसके प्राणों की रक्षा करने है किसी प्रकास से ये आधी रात में बात हुई है तो मंतरा बड़ी चिंतित है किसके प्राण भी रह पाएंगे के नहीं तो मंतरा और केकई उनके प्राणों की चिंता कर रहे हैं कि ये किसी जीवित रहें बस बोर तक और ये जीवित रहे कर ये खुद बताएं सुमंत्र को अभी आधी रात की बात है कल पूरी कर लेंगे समय भी हो गया है आधी रात की बात है अब रात में क्या विचार करें अब राम जी को रात में कहां यंगल में बेढ़ जाए कल चर्चा करते है एक चिता बनाकर रख ली थी के कई ने दश्रत से कहते हैं इधर बेखो ये क्या है दश्रत का इचिता है बोल इसमे मर जाओंगे मैं भोर में इसे प्रज्वलेद करूँगे प्रान दूँगी इसमे मैं अगर ये भोर में आपने ये नकही बात सब को सुमंतर को और राम को वन न भे जाते हो तो चलो ये सारी बाते हैं तो कली कर लेंगे अब आरती करते हैं मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गर रुद्भजह मंगलम पुंडरी काक्षन मंगलायतनो हरी मंगलम पुद्भवाश् करें